विद्ध्यार्थी विद्रो दुरण भार तत्वग्नियान मां आपने प्रक्रण छो एमा आजे आपने अनुमानना प्रत्यक अवयवनी अगत्यता समझाओ ए प्रश्ण नी समझूती में विशुँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँ मते अनुमान्नु बंधान सूँ छे ए जाहिशू न्याईदर्सन अनुशार अनुमान्नु एक निश्चित मानने रूप छे जैने साप्दीक रिते पांच वाक्तियों के अवयमुद वारा रजू करवामा आवे छे आ पांच वाक्तियों द्वारा रजू करवामा आवे छे आ पांच वाक्तियों द्वारा रजू थतू अनुमान पंचा वयवी कहवाए छे पांच अवयव वालू, पंचा अवयव येटने पांच अवयव वालू, आ पांच अवयव नाव अदे स्वरुपनि स्थद्रष्टांत समझूती, आपने जोईए, प्रतिग्न्या, हेतु, उदानसे व्याप्ति, उपनाई अने निगमन, आ चार अवयव आदे ते अने परिक्षाम पुछाए, तो आकुरू त्यार के दोरवानी, अवयव, क्रम अने नाम, प्रतिग्न्या, बीजू हेतु, उदानसे व्याप्ति, चोथो, नए अने पांच अवयव निगमन, उदान जुवानू प्रतिग्न्या येले ते पर्वत पर अग्नी छे, ये तो येले प्रत्तेक अवय़नेि頭 ये सम्झोती मेलविश्ब, यालू जवए प्रतिग्न्या चीं। प्रतिग्न्या ये पंच्या वयवईवर ये प्रथम अवयवचे, ते पर्वत पर अग्नी छे, अनुमाम वारा जेग्धन्यां के सत्तेदा साबित करवानी छे, तेग्धन्यां क करता वाक्यने प्रतिज्ञात रिकें उडगवाम आवेचि पंच्या 222 पोथे मानसिक्टिंत आवेङला अनुमानि विजी व्यक्ति आगर करवामां आवेली साब्दी करजुवाच अ एक रेकT ये पोथे मानसिक्ट तरेग्णान प्राप्त कर्युचि ए अन्यवेक्ति समक् रजु करवा माँडे छे एला एक शापदिक एनको रजुवाद छे वक्त आये अनुमान द्वारा जेग फल्ली जानतार्यों छे ते श्रोता ने पेले थी जडायविद्याँमा आदे तो ते फल्ली त्विदान माँडे अनुमान माँ रजु थारेला आधार विदानों श्रोता योग्यर्ते मुल्यांकन करी शके छे लगे फ़ली तिदान आपकर पहले थी जे अपड़े वक्ता देछे ये श्रोता ला जनाए देछे कि ये श्रोता हो नों तमारी समख्ष्ते मुल्यांकन करी शक पहलेज करता जो श्रोताने आधार में तानों स्वजुकार न लागे तो तेनी आधार ते खरली कौernे स्थ्य तानों पर श्विकार करे शे आम जो सामी व्यक्ति पासे तार्किक आधारों रजुकरी ने जो फल्लित विदामनों स्विकार कराबू हो है तो एक फल्लित दांत्याने पहले थी जनायों आवे ये मनोवेग्णियानिक ने तार्किक बंदे द्रश्टिये कारक निवले छे प्रस्तुत उदानमा वक्ता प्रतिग्णिया व्याग्तिय रजुकरी ने श्रोताने प्रत्थम्तित एम जनायों देचे कि हुँ तमारी आगर्ते प्रवत प्रग्नी छे एम साबीर करवा मागू छो उप्लंग द्रश्टिये प्रतिग्णिया ए फल्लीत विद्दानू निर्थक उक्चार होए ती उजनाय छे प्रतिग्णिया ए पंचा वई अनुमान मा आउतु वतार mayonnaise वाक्यद नथी पण सामी वेक्णियने प्रतिती करावा माते रजुथ कहल्या पंचा वई बी अनुमान नुमान भुब जमहत्बन्ष सोपान बिजु अवजयो छे हेतु ये पंचावत वेलिक अनुमाननों बीजु अवजयो छे कारण के ते परवत पर धुमारू छे। जयना प्रत्यक्ष्ञ्णियान्ति अनुमान्क्रियानों आरंभ थाये छे। त्याने हीतु कहवा माँएचे। थाये छे एतु मां रजूठता वाक्य अद्वारा वक्ता शोता नेम जणावे छे के पक्षमा साध्यनी आजरी साबित करवा मांटे परवद मां अग्दीनी आजरी साबित करवा मांटे पक्षमा जे एतुनी आजरी हवी जोई ये ते खरे खर छे एवु आपने जोई ये छीए प्रस्तु दूदाहण मा वक्ता येतु वाक्यर जूकरीने श्रोताने एम जहाने छे कि ते परवत पर अगनी छे ए फलित ताग साबीत थाई शक्के प्यान छे काल कि ते परवत पर धुमाडो छे आम एश्पष्ट थाई छे के येतु वाक्यमा पक्षमा ये तुनी आजरिणू प्रत्यक्ष्ण ए अनुमान क्रिया माटेनी प्रथम सरत्मू पालन थाई छे आथी येतु वाक्यर तारकी ग्रिष्टिये वदू महत वदरावे छे आपनों त्रिजू अवयव उदान सैथ व्याप्ति छे उदान सैथ व्याप्ति ये पंच्या अवयवी अनुमान त्रिजू अवयव छे ज्या ज्या तुमारों होय छे त्यां त्या अगनी होय छे वास्तविक द्रश्टां प्रजोगरू छे रशोडा मा न्याई दर्शन अनुषार अनुमान क्रिया मां एतुनु पक्ष्मा प्रत्यक्ष्ण्यान थयापछी। एतु अने शाथ्य वच्चेना व्याप्ति सम्बन्निशवूती थाए जरूरी छे। पंच्या वयवी अनुमान्ना आ अवयोद्वारा वक्ता श्रोताने येतु अने शाध्य वच्चे ना व्याप्ति सबन्नी शुरूती करावे छे। येतु अने शाध्य वच्चे व्याप्ति सबन्नी आपनना शुरूती थवी जरूरी छे। अने तेथी ते सर्वतास्वी कारिया छे। प्रस्तु गुलानमा वक्ता व्याप्ति व्याप्ति रजुक्रिन शुरूताने येम जनावे छे के ते परवत प्रग्नी छे। ये फलिर्जान साबित थैं शके प्यान छे। कारणके ते परवत पर धुमाडों प्रत्यक्ष्ट देखाए छे। ये ज्यां ज्या दुलान होई छे। त्यां त्यां आधरी होई छे। युँ व्याप्ति वाक्य भ्रसोडा ना उदार ना धिरिक्षन वारायम खतादवाम आवेलू छे। आने श्वष्ट थाय छेगे येकुने साथ्यवच्चे ना व्याप्ति समन्ने शुरूती ए अनुमान क्रियानी बिजी सत्मों पालम थयलू छे। ुझ बिजनावत शुछा व्याप्ति वाक्य भक्य भ्याप्ति वाक्याम एतॉने साथ्यवच्यना व्याप्ति समन्नी जेवात करवाम आवी छे। ते पक्षने बराबर लागू पड़े छे, एम जनावता पंच्या अवैवेन मानना आ अवैवने एटला माते उपने कहवामा आवे छे, के श्रोताने निगमन्नी पासे, निगमन्नी पासे दोरी जाये छे, उपने शब्द दो अर्थन छे, तमे जो उप एटले पासे, अन न उपने वाक्ये रजूक्रिणे श्रोताने एम जनावे छे, के ते परवत प्रग्णी छे, एप फनिद्दान साभी थाई चुकेला विधान बराबर छे, कानके एगदी साथे व्याप्ति सबन दरावना तुमारों ते परवत पर छे, नई आए गोना मते, एक पक्षमा कथन द्वारा एम जनावी दें छे, के प्रस्तुत अनुमाननी बाबत मा आ बन्ने शर्णों योग्ये पालन धायों छे, अने ते थी एतुना माध्यम थी पक्षने साथ्केलों सबन स्थापी शतायों छे, आम उपने द्वारा भलित विधान दी पुरे पुरी साभीती बर रहे छे, आना पर्ःथी एक श्कश्ट थाई छे, के पंच्यावीयों माननों छोथों अवयों उपने ए तात्की क्रिस्थिये शोथी वदारे महत्मणों छे, निगमं, निगमंके पंच्यावैयों माननों 5 मुअवयों छे, ते थी दे पर्वद पर अग्नी पंच्या वयुर्माननू च्वाथू वाक्य उपने द्वारा वक्ता शुरोता ने ए बावतनी प्रतिती करावे छे के साध्य साथे व्याप्ती सबंदरावना घेतूनी पक्षमा हाजरी छे। साध्येतल अग्णी येतू इतल द्वुमाडो न पक्षितन परवत एलेमकर अग्णी साथे व्याप्ती सबंदरावना धुमाडानी परवतमा हाजरी छे। अने तेथी पक्षमा साध्येनी आजरीन परवतमा अग्णीनी आजरीनु भ्रम अने शंकाथी मुक्त एवु सत्य ग्णान आपणने अनुमांद्वारा मले छे। आ अनुमांद्वारा मलेल ग्णानी ताकिकृते थैली रजुवात निगमन तरी क्योर खाई छे। प्रस्तुत उदानमा वक्ता निगमन रजुकरीने श्रोताने एव जणावे छे के अग्णी साथे व्याप्ति सबन तरावना भुवारो ते परवत्वर छे यानी आपने खात्री करीली दी छे। ते थी ते परवत्परग्नी छे ए फलीत विदाननु अनुमान प्रमान द्वारा आपनने जे ग्ण्यान थाय छे ते ग्ण्यान संकाने प्रवना थी मुप्त एव सत्य ग्ण्याई छे। एम सित्थ जाय छे। प्रत्तिकना वाक्य द्वारा जे विदान साबीती माटे रजु करवा माध्यू हतु। ते विदान हवे साबीत थाहेलू छे। एम जणातों पंचा वयुल्माननों आ पाच्मों अवयव निगमन ए अनुमान क्रियानू परमफण छे। निगमने अनुमान क्रियानू परमफण छे। निगमन द्वारा श्रोता अने वक्ता वच्चे यथा ध्ज्ञान अंके सम्पून सहमती सताय छे। अने तेथी श्रोता अने वक्ता वच्चेना संबाद मों अंतावे छे। आम ये श्वश्ट थाए छे के पंच्या वैवी अनुमानमा निगव मन्नुस्थान तार्किक त्यमज भनोवे इग्णादू बंदे द्रश्टिये महत्वनुमान छे तो अई आप्नोँ है अच्या वैवी अनुमाना प्रत्तिक अवे इगत्ता संझाओ वे प्रश्टपूर थाए छिए